दोस्तों नमस्कार। यदि आप ये जानना चाहते हैं कि एक सफल नेता और एक साधारण नेता में क्या अंतर होता है, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो एक नेता को सफल और महान बनाती है और कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो हर एक नेता को सफल और महान नेता बनने के लिए सीखनी चाहिए, तो ये वीडियो आपके लिए है। दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम राजीव साहू है, मैं फाउंडर हूं पॉलिटिकल सक्सेस क्लब का, जिसका मिशन है, जिसका उद्देश्य है एक लाख ऐसे फ्यूचर लीडर्स की मदद करना जो भविष्य में हमारे देश को और समाज को एक बढ़िया नेतृत्व प्रदान कर सकें। और आज के इस masterclass में आपका स्वागत है, जिसमें हम बात करेंगे छह ऐसी क्वालिटीज, छह ऐसे गुण जो एक नेता को सफल बनाती है, महान बनाती है, लोकप्रिय बनाती है और लोग उन्हें हमेशा याद रखते हैं। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन हिट करना ना भूलें, ताकि इस तरीके के और भी जो इंटरेस्टिंग वीडियोस आने वाले हैं उन्हें आप कभी भी मिस ना करें। तो आइए आते हैं आज के विषय में, जिसमें हम बात करेंगे छह ऐसे क्वालिटीज, छह ऐसे गुण जो एक साधारण नेता को सफल नेता बनाती है, महान नेता बनाती है और लोगों के बीच लोकप्रिय बनाती है। तो आइए देखते हैं बारी-बारी से कि वो छह क्वालिटीज, छह गुण कौन से हैं। सबसे पहला गुण होता है इन्फ्लुएंस, यानी कि प्रभाव। एक नेता का जो असली पैमाना होता है कि वो कितना बड़ा नेता है, कितना मजबूत नेता है, वो साबित होता है उसके प्रभाव से। वो कितने लोगों को प्रभावित करते हैं, कितने क्षेत्र को प्रभावित करते हैं, कितना व्यापक है उनका प्रभाव, इसी से पता चलता है कि वो कितने बड़े नेता हैं। यदि आप अपने शहर को प्रभावित करते हैं तो आप एक शहर के नेता होते हैं। आप अपने प्रदेश के लोगों को प्रभावित करते हैं, प्रदेश के लोगों के बीच आपकी इस प्रकार की छवि है कि आप उन्हें प्रभावित कर सकते हैं, तो आप प्रदेश के नेता होते हैं। और राष्ट्रीय स्तर पे जब आप लोगों के मन मस्तिष्क पे छा जाते हैं, लोग आपको देखते हैं, आपकी बात सुनते हैं और आपके कहने पर निर्णय लेते हैं, इसका मतलब आप राष्ट्रीय स्तर के नेता हैं और आप राष्ट्रीय स्तर पर लोगों को प्रभावित कर रहे हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो प्रभाव है वही नेता बनाता है, जो प्रभाव है वही नेता को एक मजबूत और महान नेता बनाता है और यही एक नेता का असली पैमाना होता है कि वो कितना बड़ा और कितना महान नेता वो बनेगा। तो सबसे पहला काम जो हर एक नेता को करना चाहिए वो है कि अपना प्रभाव बढ़ाने का काम, अपना इन्फ्लुएंस बढ़ाने का काम और अपना जिस प्रकार से वो दायरा बढ़ाते जाता है उसी प्रकार से वो एक बड़े नेता के रूप में उभरता जाता है, लोगों के बीच अपनी छवि बनाता जाता है। तो पहला जो क्वालिटी है वो है इन्फ्लुएंस। तो यदि आप भी आगे चलकर एक सफल और महान नेता बनना चाहते हैं तो अपना इन्फ्लुएंस बढ़ाइए, लोगों का दायरा बढ़ाइए, अपना क्षेत्र का दायरा बढ़ाइए और देखिए कैसे आप एक बड़े ने-, नेता के रूप में आगे जाकर उभरते हैं। तो ये हो गई पहली चीज।
दूसरी जो चीज़ है जो एक नेता को साधारण नेता से सफल नेता बनाती है, वो है ग्रोथ। जी हाँ, ग्रोथ मतलब कि आप किस प्रकार अपने आप को आगे बढ़ा रहे हैं, किस प्रकार से आप सीख रहे हैं। तो जो सफल नेता होते हैं, जो अच्छे नेता होते हैं, जो महान नेता होते हैं, वो होते हैं लाइफ लॉन्ग लर्नर्स, यानी कि वो जिंदगी भर सीखने को तैयार रहते हैं। कोई भी नेता छोटा पद पाकर या किसी भी पद पर जाकर या कोई भी चुनाव जीतकर ये नहीं सोचता कि अब तो मैं सबसे बड़ा नेता बन गया हूँ या जिस पद पे चला गया हूँ सबसे बड़े पद पे, तो अब मुझसे बड़ा कोई नेता नहीं है, अब मेरे पास सीखने के लिए कुछ भी नहीं है। ये अगर जिस दिन भावना आ जाती उस दिन ही उनका सफ़र वहाँ समाप्त हो जाता है। तो अगर आपको भी आगे बढ़ते रहना है, एक अच्छा नेता बनना है, सफल नेता बनना है, जीवन पर्यंत आप चाहते हैं कि आपकी छवि एक सफल नेता के रूप में बनी रहे, तो ग्रोथ पर ध्यान दीजिए। रोज़ कुछ ना कुछ सीखते रहिए, रोज़ कोई नई कला सीखिए, रोज़ कोई नया गुण सीखिए, रोज़ अपने आप को डेवलप करिए, ग्रो करिए एक बेहतर लीडर के रूप में। तो आप ये सोचिए कि आपका कंपटीशन किसी और से बाहर की दुनिया में नहीं है, आपका कंपटीशन है स्वयं आपसे, और कैसे आप कल आज से अपने आप को बेहतर बना सकें, इस लड़ाई को आपको लड़ना है। तो रोज़ अपने आप को अगर आप बेहतर बनाते जाते हैं तो आने वाला समय जो है उसमें आप सबसे बेहतर नेता के रूप में, सबसे बेहतरीन नेता के रूप में ही जाने जाएंगे। तो ग्रोथ जो है इस पे फोकस करना बहुत आवश्यक है और यही एक साधारण लीडर को एक महान लीडर में तब्दील कर देता है। तीसरी इंपॉर्टेंट क्वालिटी एक लीडर की है, वो है लोगों को वैल्यू करना, यानी लोगों का मूल्य समझना और लोगों को सम्मान देना। अंग्रेजी में एक कहावत है कि people don't care how much you know until they know how much you care. इसका मतलब ये होता है कि लोग जो है इस बात की बिल्कुल परवाह नहीं करते कि आप कितने ज्ञानी हैं या आप क्या कर सकते हैं या क्या जानते हैं, जब तक वो खुद ये नहीं जान जाते कि आप उनकी कितनी परवाह करते हैं। तो जो महान नेता होते हैं, जो सफल नेता होते हैं राजनीति में अगर आप देखें तो उनकी सफलता के पीछे एक सबसे बड़ा कारण ये होता है कि वो लोगों को वो मूल्य देते हैं, लोग लोगों को वैल्यू देते हैं, लोगों का रिस्पेक्ट करते हैं और ये समझते हैं कि लोगों की वजह से ही मैं हूँ, लोगों की वजह से ही मेरा पद है, लोगों की वजह से ही मुझे मौका मिला है राजनीति में उनकी अगुवाई करने का। तो हमेशा जो है लोगों को ऊपर रखिए, लोगों को सर्वोपरि रखिए और कभी आप बड़े पद पर पहुंच जाएं तो ये मत सोचिए कि आप उनसे आगे निकल गए हैं, आप उनसे बड़े हो गए, आप उनके भाग्य विधाता हो गए हैं।
आपको भाग्य विधाता बनाने वाले, आपको बड़ा बनाने वाले वो लोग ही हैं। इसलिए ज़मीन से जुड़कर रहिए, लोगों से जुड़कर रहिए, उनकी बातों को सुनिए, समझने का प्रयास करिए, उनका दुख दर्द समझिए, उनको दूर करने का प्रयास करिए और देखिए किस तरीके से आप एक साधारण नेता से एक महान नेता के रूप में अपने आप को परिवर्तित कर सकते हैं। तो ये हो गई तीसरी बात, वैल्यूइंग पीपल, यानी कि लोगों को ही उनको रिस्पेक्ट देना। चौथा है बिल्डिंग ट्रस्ट, यानी कि भरोसा को बनाना, भरोसे का निर्माण करना। कहा जाता है trust is the foundation of leadership leadership यानी कि जो ट्रस्ट होता है, जो भरोसा होता है, वो नींव होती है आपके लीडरशिप की। तो पॉपुलैरिटी या महान या सफल नेता बनना इस बात पे निर्भर करता है कि आप वो भरोसा कितना कमा पाते हैं अपने राजनीतिक जीवन में। और भरोसा ऐसा चीज़ है जो कमाया जाता है, उसे ना आप खरीद सकते हैं ना किसी और तरीके से आप प्राप्त कर सकते हैं। जब आप लोगों के बीच जाते हैं, अपनी बात कहते हैं, उनकी बात सुनते हैं, उनको उस उनके दुख दर्द से मुक्त करने का प्रयास करते हैं, उनके जीवन को बेहतर बनाने का प्रयास करते हैं और उनको ये जब ये भरोसा हो जाता है कि आप उनके बारे में सोच रहे हैं, आप उनके लिए मेहनत कर रहे हैं, आप उनके ज़िंदगी में बदलाव लाने के लिए कितना प्रयास कर रहे हैं, तब जाकर वो अपनापन और वो भरोसा जो है वो निर्मित होता है। तो इसलिए राजनीति में बहुत आवश्यक है उस भरोसे को बनाना। और अगर एक बार आपने लोगों का भरोसा जीत लिया तो जिम्मेदारी फिर आपकी हो जाती है उस भरोसे को बनाकर रखना, उनके भरोसे पर खरा उतरना। तो जब तक ये भरोसा बना रहेगा आप नेता बने रहेंगे। जिस दिन ये भरोसा अगर टूट गया तो समझिए कि वो संबंध भी टूट गया। इसीलिए राजनीति में भरोसा जो है उसको बनाना बहुत आवश्यक है। और जितना ज़्यादा आप लोगों को सुनेंगे, समझेंगे, उनके साथ एक दोस्ताना व्यवहार रखेंगे, पारिवारिक संबंध बनाकर रखेंगे, उनको लगना चाहिए कि आप कोई अलग नहीं, आप भी उनमें से एक हो, उनके परिवार के जैसे हो। तो देखिए भरोसा किस प्रकार बन पाता है। तो ये हो गई चौथी बात, बिल्डिंग ट्रस्ट। पांचवा जो गुण होता है जो एक नेता को साधारण नेता से महान नेता बनाता है, वो है बेटर डिसीजन मेकिंग, यानी कि निर्णय लेने की क्षमता। कहा जाता है कि your destiny is shaped in the moments of your decision, यानी कि आपका जो भाग्य है, आपका जो भविष्य है, वो आपके जो निर्णय है उसी से ही बनते हैं। तो जितने अच्छे आप निर्णय लेंगे उतना अच्छा आपका भविष्य होगा। जितने अच्छे आप निर्णय लेंगे, बेहतर निर्णय लेंगे, उतना ही अच्छा आपका आने वाला कल होगा, आने वाला आपका समय होगा।
इसीलिए जो नेता होते हैं वो हर एक सवाल का जवाब उनके पास नहीं होता है, लेकिन वो दूसरों से अलग इसलिए हैं, वो नेता इसलिए हैं क्योंकि उनके पास ये क्षमता होती है डिसीजंस लेने की। तो हमेशा जो है अपने आसपास अपनी जो कोर टीम है उनकी बातों को सुनते रहिए, उनसे इनपुट्स लेते रहिए, उनसे आप कुछ ना कुछ फीडबैक लेते रहिए, आप जो भी करते हैं उनके साथ चर्चा करते रहिए ताकि आपको पता लग सके कि उनकी क्या राय है और जो असलियत है, जो सच्चाई है, उससे आप हमेशा वाकिफ रहें और हमेशा एक अच्छे डिसीजन लेने वाले नेता के रूप में आपकी पहचान बन सके। एक अच्छा डिसीजन लेंगे तो आपके लिए अच्छा ही होगा। तो इसीलिए बहुत आवश्यक है डिसीजन मेकिंग पे ध्यान देना, अपने गट्स को सुनना, अपनी अंतरात्मा की आवाज़ को सुनना और सही निर्णय लेना, बेबाक निर्णय लेना, फिर अपने निर्णय पे कायम रहना। तो बेटर डिसीजन मेकिंग आपको आगे चल के बेटर लीडरशिप प्रोवाइड करती है और बेटर लीडरशिप से आप फिर एक सफल और महान नेता के रूप में अपनी पहचान बना सकते हैं। तो ये हो गई पांचवी बात। छठवीं और आखिरी क्वालिटी, छठवां और आखिरी गुण जो किसी भी साधारण लीडर को सफल और महान नेता बनाता है, वो है फेलियर्स को एक्सेप्ट करना, यानी असफलताओं को स्वीकार करना और उनसे पराजित होने के बजाय अपनी असफलताओं से सीखना। तो जो सफल नेता हुए हैं या जो महान नेता होते हैं वो फेलियर को सक्सेस के अपोजिट नहीं देखते, वो सफलता का उसको अपोजिट नहीं मानते फेलियर को, वो उसे हमेशा सफलता का एक हिस्सा मानते हैं। क्योंकि अगर आपको सफल होना है तो जितनी जल्दी आप सफल होना चाहते हैं उस उतनी ही जल्दी आप फेलियर होने की, अपने फेल होने की स्पीड को बढ़ा दीजिए, उतनी जल्दी आप सफल हो जाएंगे। इस बात को वो लोग जानते हैं, क्योंकि सिर्फ बैठे रहने से, प्लान करने से, सोचने से कुछ नहीं होता। अगर आप कुछ भी करने जाएंगे तो चीज़ें आपके मन मुताबिक नहीं होती, उसका परिणाम जो है वो मन मुताबिक नहीं होता। लेकिन हर एक सफलता आपको इस बात की गारंटी देता है कि आप उन सफलताओं से सीख पाएँ, कुछ लर्निंग्स ले पाएँ, कुछ लेसन्स ले पाएँ, कुछ सबक सीख सकें और फिर उस सबक को अप्लाई करके, उस सबक को अपना कर आप और अपने आप को बेहतर बना सकें, बेहतर तैयारी कर सकें और जब अगले बार आप प्रयास करें तो उसमें आप सफल हो सकें। तो कोई भी ऐसा सफल व्यक्ति नहीं है जो असफल नहीं हुआ हो, और सफल नेता, महान नेता इस बात को बहुत अच्छे से जानते हैं कि सफलता जो है उससे हमें सीखने को मिलती है, वो एक सीढ़ी होती है आगे आने वाली सफलता को प्राप्त करने के लिए। तो दोस्तों ये वो छह क्वालिटीज होते हैं एक महान और सफल लीडर्स के, जो उन्हें साधारण नेता से अलग करके एक महान नेता और सफल नेता की श्रेणी में शामिल करता है और इनकी संख्या कम होती है क्योंकि ज़्यादातर लोग साधारण नेता ही बनकर रह जाते हैं, साधारण नेता बनकर ही राजनीति में अपना जीवन काट लेते हैं, लेकिन उनको पता नहीं होती कि साधारण से जो महानता की जो जर्नी है, जो यात्रा है, वो किस प्रकार से होती है और अपने आप को वो तैयार नहीं करते इन चीज़ों के लिए। तो यदि आप भी भविष्य में एक सफल और महान नेता बनना चाहते हैं तो इन छह गुणों के ऊपर अवश्य काम करिए और देखिए कैसे आप एक सफल और महान नेता के रूप में अपनी पहचान बना पाएंगे आने वाले समय में, आने वाले राजनीति में। तो दोस्तों, अगर ये छह पॉइंट्स आपको अच्छे लगे, ये वीडियो आपको अच्छा लगा, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए और दूसरों के साथ शेयर ज़रूर करिए ताकि आप भी उनकी मदद कर सकें। नीचे कमेंट बॉक्स पे लिख कर ज़रूर बताइए कि इस वीडियो में आपको क्या अच्छा लगा, ये वीडियो आपको कैसा लगा और भविष्य में यदि आप किसी और विषय में वीडियो देखना चाहते हैं तो वो भी नीचे लिखकर ज़रूर बताइए। दोस्तों, political training के लिए, सोशल मीडिया ब्रांडिंग के लिए या इलेक्शन मैनेजमेंट के लिए अगर आप मुझसे जुड़े रहना चाहते हैं तो मेरे VIP फेसबुक ग्रुप में आपका स्वागत है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यदि आप political training में इंटरेस्टेड हैं, राजनीति में आगे बढ़ना चाहते हैं, राजनीति के विषय में जानना चाहते हैं, अपने आप को एक सफल और मजबूत नेता बनाना चाहते हैं, तो मेरे पॉलिटिकल सक्सेस क्लब में आपका स्वागत है। पॉलिटिकल सक्सेस लॉन्च पैड के इस कोर्स में अगर आप VIP मेंबर बनते हैं तो अभी कुछ समय के लिए VIP मेंबरशिप बिल्कुल फ्री है। तो देर मत कीजिए, अभी अपने आप को रजिस्टर करिए as a VIP member political success club में और अपनी राजनीति की यात्रा को शुरू कीजिए। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। और भी वीडियोस हैं, उन्हें आप देखते रहिए, पॉलिटिक्स और लीडरशिप सीखते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you, धन्यवाद, जय हिंद।